रोज ही दो चाय और।
आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की किताब के पार्ट छः से यह कुछ चीज़ें ली गई हैं। हम्म, ध्यान से देखें इनको क्या क्या है यहाँ पे। यहाँ पर है यहाँ पर है चावल, यहाँ पर है हमारा मुर्गा और यहाँ है मेंढक, चूहा, सांप, आलू और लाल चींटी। तो आइए अब हम देखते हैं कि इनमें से हमने क्या क्या खाया है और क्या नहीं खाया। चावल तो आपने खाए होंगे कहीं ना कहीं। हम्म, मैंने भी खाए हैं। चावल की बिरयानी, चावल के पुलाव और बहुत सारी चीज़ें जैसे कि चावल की खीर। इसी तरीके से आलू की भी बहुत सारी सब्ज़ियाँ बनती है। आलू मटर, आलू की टमाटर वाली सब्ज़ी, आलू के पकौड़े और ना जाने क्या क्या। हम्म, मैंने मुर्गा भी खाया है। मुर्गे की बिरयानी, मुर्गे का बटर चिकन और बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें। पर मैंने कभी चूहा या फिर मेंढक और सांप नहीं खाए और ना ही लाल चींटी। पर मैंने सुना है कि लाल चींटी तो खाई जाती है। याद नहीं आ रहा कहाँ, लेकिन खाई जाती है। हम्म, क्यों ना हम पूछ ले किसी से कि इनमें से क्या क्या चीज़ें खाई जाती हैं। आइए जानते हैं कि इनमें से क्या क्या चीज़ें खाई जाती हैं और क्या नहीं।
मैं बताता हूँ ना कि चूहा खाया जाता है या नहीं। मेरा नाम है मांझी और मैं बिहार के मूसाहार समुदाय से हूँ। मूसा यानी चूहा और आहार यानी कि खाना। क्योंकि हमारे लोग मूसा खाते हैं, इसलिए हमें मूसाहार बोलते हैं। मेरे समुदाय के लोग भारत की और जगह भी मौजूद हैं, लेकिन मैं बिहार में रहता हूँ। कई दफ़ा हम खाने के लिए दर दर भटकते रहते हैं और हमें थोड़ा सा भी खाना नहीं मिल पाता। फिर अंत में जो भी इकट्ठा हो पाता है, उसको हम चूहा भून कर उसके साथ आपस में मिल बांट कर खा लेते हैं। क्या आप जानते हैं कि भारत में असम में भी चूहे खाए जाते हैं? इसके अलावा भारत के अलावा भी और देशों में जैसे कि कंबोडिया, म्यांमार, चाइना, वियतनाम आदि में भी चूहे खाए जाते हैं।
क्या आपने कभी लाल चींटी की चटनी नहीं खाई? मैं बताती हूँ ना कितनी स्वादिष्ट होती है लाल चींटी की चटनी। हम्म, मेरा नाम चूरू है और मैं छत्तीसगढ़ से हूँ। हमारे यहाँ तो खूब खाई जाती है लाल चींटी की चटनी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और उस चटनी को हम बोलते हैं चपरा।
मैं हूँ सुकरा और मैंने भी खाई है लाल चींटी की चटनी। हमारे यहाँ यानी कि उड़ीसा में लाल चींटी की, लाल चींटी को बोलते हैं काई। और जहाँ पर वो रहती हैं अपने छत्ते में ऊँचे ऊँचे पेड़ों पर, उस छत्ते को हम बोलते हैं काईपूड़ा। हम लोग मिलकर काईपूड़ा से लाल चींटियाँ और उनके अंडों को इकट्ठा करते हैं। कई दफ़ा लाल चींटियाँ हमें काट भी लेती है, लेकिन आप जानते हैं लाल चींटियों के काटने पर हमारे में कहा जाता है कि लाल चींटी के काटने से शरीर की बहुत सी बीमारियाँ ठीक होती है। जैसे कि अगर कोई शारीरिक बीमारी हो, यानी हमारी स्किन पर, हमारी त्वचा पर कोई बीमारी होती है तो वो ठीक हो जाती है लाल चींटी के काटने से। इसलिए हम डरते नहीं हैं और फिर हम लाल चींटियाँ इकट्ठी कर कर लाते हैं और सब मिल बैठ कर उनकी चटनी बनाकर खाते हैं।
जैसा तुमने बताया कि लाल चींटियाँ खाने से काफ़ी बीमारी दूर होती है, ऐसे ही हमारे यहाँ कहा जाता है कि मेंढक खाने से भी काफ़ी बीमारियाँ दूर होती है। मेरा नाम है गुरुंग और मैं सिक्किम से हूँ। मेरी जनजाति का नाम है, मेरे समुदाय का नाम है लेप्चा और हम लोग सिक्किम में रहते हैं। हमारे यहाँ कहते हैं कि मेंढक के पैर खाने से पेट की काफ़ी बीमारियाँ दूर होती है और हम लोग खूब मज़े से इनको खाते हैं। और साथ ही साथ गोवा में भी खाए जाते हैं मेंढक। सिर्फ़ भारत में ही नहीं, और देशों में भी मेंढक खाए जाते हैं, जैसे कि फ्रांस, चाइना और भी बहुत सारे देश।
तो जिस तरीके से चावल और आलू खाना है, वैसे ही मुर्गा भी। और हमने जाना कि चूहा, लाल चींटियाँ और मेंढक भी खाए जाते हैं। इसी तरीके से भारत और अन्य देशों में बहुत से जानवरों को खाया जाता है, जैसे कि सांप और गिलहरी। क्या आप भी ऐसा कोई जानवर या खाना जानते हैं जो थोड़ा हटकर है पर खाया जाता है?